नमस्कार, acn bharat में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपके साथ हेमंत शर्मा। Heart Beat के इस विशेष कार्यक्रम में आज हम बात करेंगे अपने दिल की, आपके दिल की, आपके हृदय की, हृदय से होने वाली बीमारियों को लेकर हम चर्चा करेंगे डॉ भारत रावत साहब से, जो कि मेदांता हॉस्पिटल में हृदय रोग विशेषज्ञ हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद हेमंत जी।
सबसे पहले सर, हम लोग यही जानना चाहेंगे, क्योंकि ये चिंता का विषय भी है कि लगातार हम लोग पिछले कुछ सालों की तुलना करें तो हृदय रोग में तकरीबन दो गुना की बढ़ोतरी है और ये लगातार बढ़ते जा रहे हैं। हम लोग कई बार इस बात से भी चिंतित रहते हैं कि हमेशा पहले माना जाता था कि ये बीमारी 40 के ऊपर के लोगों के लिए हृदय से संबंधित होती है, लेकिन अब देखने में आता है कि युवा वर्ग भी इससे ग्रसित नजर आता है। आपके पास कई केसेस आते होंगे। शुरुआत हम लोग इसी से करेंगे कि सर, भिंड में कुछ दिन पहले एक मामला आया था जिसमें यह कहा जा रहा था कि 8 वर्षीय एक बच्चे को हृदय घात से उसकी मौत हुई है। क्या वह सही है और यदि है तो वो कितनी चिंता की बात है?
तो ये बात आपने हेमंत जी बिल्कुल ठीक कही है कि हृदय रोगियों की संख्या निरंतर बढ़ रही है और ये चिंता का विषय है क्योंकि ये यंग एज के अंदर अब हम देखने को, और ये रोग ऐसा है जो कि जटिल है, जिसका उपचार सब जगह पे संभव नहीं है, जो महँगा उपचार है, और हम ये देखते हैं सिर्फ अमीरों को नहीं लेकिन एक सामान्य श्रेणी के लोगों को भी ये हो सकता है। अब कई बार जो इस तरह की हम घटनाएँ देखते हैं कि एक बहुत ही कम उम्र में किसी को एकाएक कार्डियेक अरेस्ट होकर मृत्यु हो जाए, तो सबसे पहले तो हमको ये समझना है कि सभी कार्डियेक अरेस्ट का मृत्यु का कारण हृदयघात नहीं भी होता है। तो हृदयघात दिल से संबंधित पाँच अलग-अलग तरह की बीमारियों में से एक है। तो उसके अलावा क्या-क्या बीमारियाँ हो सकती हैं? उसके अलावा दिल में वंशानुगत कुछ रोग हो सकता है, दिल में पैदाइशी एक कंजेनिटल हार्ट डिसीज हो सकती है जिसमें कि दिल में कोई छेद होता है या वेल्व में सिकुड़न होती है। वेल्व के अंदर पैदा होने के बाद में भी वेल्व से संबंधित समस्याएँ हो सकती हैं। दिल की धड़कनों की समस्या हो सकती है जिसको हम इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी कहते हैं, या बिजली के जो हमारा जो एक सर्किट होता है दिल का उसमें खराबी हो सकती है, कार्डियोमायोपैथी हो सकती है और of course coronary artery disease अथवा हृदयघात हो सकता है। तो इस तरह से हमारा ये जानना ज़रूरी है कि कई बार इस तरह की घटनाएँ जो हम सुनते हैं या पढ़ते हैं, वो हो सकता है कि उस व्यक्ति को पहले से कुछ और दिल से संबंधित रोग रहा हो जो कि डायग्नोज नहीं हो पाया।
बिल्कुल, ये तो धीरे धीरे परीक्षण का ही एक विषय हो सकता है। लेकिन सर, युवा वर्ग में जिस तरह से हम लोग देखते हैं कि लगातार कभी 20, कभी 18, कभी 19 या 23-24 साल की उम्र के लोगों के साथ भी हृदयघात या इस तरह की शिकायतें हम लोग देखते हैं, आपके पास लगातार कुछ न कुछ इस तरह के केसेस आते भी हैं, उसका कारण क्या मानते हैं सर आप?
युवा को बहुत जागरूक होने की आवश्यकता है आज, क्योंकि युवा वर्ग एक ऐसा वर्ग है जो कि अपने आप को ये समझता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मुझे अभी 25-30 साल तक अपनी सेहत पे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, और ये एक गंभीर गल, गलती हो सकती है। अगर आपके परिवार में किसी को भी दिल से संबंधित या ब्लड प्रेशर या ब्लड शुगर की कोई बीमारी है, अगर आपको किसी भी तरह की थकावट या छाती में दर्द या चक्कर वगैरह आ रहे हैं, अगर आप देर से सो रहे हो, अगर आप देर तक जगते हो और अगर आपका खाना पीना ठीक नहीं है, तो आपको बहुत जागरूक होने की ज़रूरत है, आपको अपने आप को बदलने की ज़रूरत है। हृदयघात होने का प्रमुख कारण होता है एकाएक दिल की किसी खून की नली में क्लॉट जम जाए, उससे हृदयघात होता है। और ये क्लॉट कई बार डिहाइड्रेशन की वजह से भी हो सकता है, कुछ लोग ज़रूरत से ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं उसकी वजह से हो सकता है, कई बार सप्लीमेंट्स वगैरह जो लोग जिम में जाकर एक्सेसिव अपनी बॉडी बिल्डअप के लिए, शो ऑफ के लिए भी कई बार हम लोग कुछ करते हैं, तो ये सब चीज़ें शरीर पे विपरीत असर भी दिखा सकती हैं। और हमें समझना चाहिए कि हम कभी नियमित रूप से जो भी अपन एक्सरसाइज करें वो अपने स्वास्थ्य के लिए करें, न कि सोशल मीडिया पे या किसी को दिखाने के लिए, क्योंकि वो अहितकार हो सकता है, क्योंकि उसमें आप
यानी नियमित होना चाहिए पर सीमित भी होना चाहिए।
हाँ बिल्कुल ज़रूरत से अधिक, मतलब एक्सरसाइज भी एक एक्सरसाइज पिल कहता हूँ मैं इसको। एक्सरसाइज पिल का मतलब यह है कि इसका डोज अगर आवश्यकता से कम होगा वो भी आपके लिए थोड़ा नुकसानदायक है, क्योंकि पूरा फायदा नहीं मिल रहा है, और अगर आवश्यकता से अधिक करा तो उसकी टॉक्सिसिटी भी हो सकती है।
वो भी नुकसानदायक होगा। तो कहीं ना कहीं आपको सचेत रहने की भी आवश्यकता है कि जो भी कार्य करें वो सीमित मात्रा में, जो उचित हो उतना ही किया जाए। लेकिन हम कुछ समय से ये चीज़ें सुन रहे हैं सर कि एक साइलेंट अटैक नाम की चीज़ भी हम लोग सुन रहे हैं, चलते चलते व्यक्ति का गिर जाना और उसकी मौत हो जाना, नाचते हुए कई केसेस हम लोगों के सामने आए हैं, दफ्तर में बैठे बैठे भी इस तरह के कुछ केसेस हम लोगों के सामने आए। तो ये साइलेंट अटैक आखिर क्या चीज़ है, क्या ये भी एक हृदयघात ही?
अधिकतर जो कार्डियक अरेस्ट या साइलेंट अटैक होते हैं वो वास्तव में हृदयघात की वजह से हो सकते हैं। और इसका मतलब ये होता है कि एक घंटे के अंदर अंदर वो मरीज़ जो है वो अचेत होकर और फिर मृत्यु को प्राप्त हो जाए।
लक्षण शुरू होने के एक घंटे के अंदर अंदर। और ऐसा कई बार किसी पुरानी बीमारी की जानकारी नहीं होने से हो सकता है, कई बार एकाएक जैसे मैंने अभी बताया कि क्लॉट जमने से हो सकता है, और कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ लक्षण उस व्यक्ति को रहे हों जो आपने गैस अथवा एक सामान्य लक्षण समझ के जिसे अनदेखा कर दिया हो। कई बार मैं ये देखता हूँ कि लोगों को लगता है कि ये तो अपचन है, ये तो हमको एसिडिटी है, ये तो गैस है, और हम मानने को तैयार नहीं होते कि ये हार्ट से संबंधित लक्षण हो सकता है। विशेषकर महिलाओं में और डायबिटिक महिलाओं में इस चीज़ की संभावना और अधिक होती है। तो अगर किसी को मधुमेह या डायबिटीज़ है तो उसे अपने लक्षणों का और ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कई बार ये लक्षण न भी हो सकते हैं।
बिल्कुल सर, पहले तो ये देखा भी जाता था और लोग कम से कम अवेयर भी थे कि इसके जो लक्षण हैं वो कहीं ना कहीं हृदय के आसपास थोड़ा सा दर्द होना या फिर बाएँ हाथ में दर्द होना, पीठ में दर्द होना। क्या लक्षणों में भी अब बदलाव है? जैसा कि आपने कहा कि गैस से संबंधित भी
यकीनन तो हेमंत जी, कई बार हम ये देखते हैं कि मरीज आके कहता है जी हमें एसिडिटी हो गई है और हमको लिमका पिला दो या हमको पुदीन हरा दे दो, हम ठीक हो जाएंगे, डकार आएगी हम ठीक हो जाएंगे। या कई बार आज ही हमारे पास एक महिला आई, उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब मुझे तेज चलते समय जबड़ों में दर्द होता है, और जबड़ों में और जबड़ों के दर्द की वजह से वह एक डेंटिस्ट के यहाँ गई और डेंटिस्ट ने उसके सारे दांत देखे और कहा कि दांतों में तकलीफ नहीं है। फिर वो किसी के कहने पे हमको दिखाने आई और हमने देखा कि एक्चुअली उसको ये कार्डियक सिम्टम था, इसको अनजाना है। तो जबड़ों में भी दर्द हो सकता है, नीचे वाले जबड़ों में।
मतलब सिम्टम्स में भी कहीं ना कहीं बदलाव है। और मुझे लगता है कि यदि आपको गैस की कोई शिकायत हो या जबड़ों में कुछ दर्द महसूस हो रहा हो, दांतों में दर्द महसूस हो रहा हो, तो उसे लाइटली न लिया जाए, डॉक्टर की सलाह तुरंत ली जाना चाहिए, क्योंकि वो हो सकता है कि आपके हृदय से संबंधित कोई बीमारी का एक लक्षण हो। सर, एक आम जन जनजीवन की यदि आज के हालात की हम बात करें तो कहीं ना कहीं हर व्यक्ति एक तनाव में ग्रसित है और खान पान का कोई सिस्टम नहीं है, सोने और उठने का कोई लगभग सिस्टम हम लोग बना नहीं पाते, तो ऐसा में कितना घातक हो सकता है, ख़ास तौर से हार्ट के लिए?
तो दिल को स्वस्थ रखने के तो यही तरीके हैं जो आपने बताए कि आप समय पे सोएं, समय पे उठें, समय पे खाएं और क्या खा रहे हैं इस पे विचार करें। अब देखने में ये आता है कि आजकल महिलाओं को ही नहीं, मतलब लड़कियों को ही नहीं, लड़कों को भी इस चीज़ का थोड़ा सा और जागरूकता होनी चाहिए कि हम भी किचन में जाके कुछ पकाएं। आप महिलाओं पर डिपेंडेंट न रहें। तो लड़कियों को जो कुकिंग करने के लिए कहा जाता है, मैं तो कहता हूँ लड़कों को भी चाहिए कि वो भी थोड़ा बहुत कुकिंग करना सीखें और थोड़ा सा ऐसी चीज़ घर में पकाना का प्रयास करें कि सब चीज़ें आप स्विगी से या किसी और तरीके से मंगाने का प्रयास न करें। ये जो फास्ट फूड का प्रचलन है, क्योंकि आपके पास समय नहीं है कि आप सब्जियां खरीदें, मसाले रखें और घर में कुकिंग करें, लेकिन उसका एक बहुत बड़े बड़ी कीमत हमें चुकानी पड़ती है। और इसी तरह से जो आपने तनाव की बात करी, ये जो तनाव है इसकी वजह से हमारी जीवन शैली खराब हो जाती है, क्योंकि फिर उस तनाव से मुक्त होने के लिए हमें एडिक्शंस हो जाते हैं। फिर आप पार्टी करना चाहते हैं, फिर आप देर से सोना चाहते हैं और आपको लगता है ये तनाव से मुक्त होने के तरीके हैं, लेकिन ये आपको बीमारियों में और अंदर ले जाते
बिल्कुल, मुझे लगता है कि जो सर का सजेशन है और जो एक सूचना भी है आप लोगों के लिए कि आप यदि तनाव दूर करना चाहते हैं तो कुछ ऐसे नुस्खे अपनाए जाएँ, जैसे कुकिंग की जाए। यदि आप कुकिंग करते हैं तो मुझे लगता है कि दो फ़ायदे हो सकते हैं। एक तो आप तनाव से थोड़ा सा निजात पा सकते हैं और दूसरा घर की महिलाओं को भी समस्याओं से और परेशानियों से जो काम की लगातार बनी रहती है उससे भी निजात दिला सकते हैं।
हैं। और उसके अलावा आपको अपने स्वास्थ्य का फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि आप घर का बना हुआ खाएँगे।
हार्ट अटैक वैसे तो ब्लड क्लॉट ही एक कारण माना जाता है सर, लेकिन जिस तरह से आपने कहा कि उसके अलग अलग पाँच सिम्टम्स हो सकते हैं, ज़्यादातर आप लोगों के पास जो मरीज आते हैं उसमें किस तरह के सिम्टम्स ज़्यादा पाए जाते हैं?
तो प्राय हृदयघात के वक्त एक मरीज को तेज छाती में दर्द होता है, पसीना आ सकता है और घबराहट होती है। अगर किसी भी व्यक्ति को ये तीन लक्षण एक साथ दिखें, तेज छाती में दर्द होना, पसीना आना और घबराहट होना, तो ये हृदयघात के लक्षण हो सकते हैं। ऐसे वक्त तुरंत नज़दीक जाकर किसी भी अस्पताल में जहाँ ईसीजी की सुविधा है, ईसीजी करना चाहिए और डिस्प्रिन की 150 मिलीग्राम की दो अथवा 300 मिलीग्राम की एक गोली अगर हृदयघात के वक्त तुरंत दी जाए मरीज को, तो हृदयघात से होने वाली मृत्यु की संभावना 25 प्रतिशत कम हो जाती है। तो Disprin can be life saving at the time of heart attack.
बिल्कुल सर, ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी भी है सर। मुझे लगता है कि जिस तरह के केसेस हम लोग पहले देखते आए थे, ज़्यादातर हम लोग सुनते थे, क्योंकि आप लोग लगातार फेस करते हैं इन्हीं सब चीज़ों को, तो तंबाकू का सेवन, स्मोकिंग, यही ज़्यादातर मामले सामने आते हैं इसमें कि और भी कई तरह के इस तरह की चीज़ें हैं।
तो हृदयघात होने के प्रमुखतः पाँच वजह होती है। एक होता है उच्च रक्तचाप अथवा हाई ब्लड प्रेशर, दूसरा होता है डायबिटीज़ अथवा मधुमेह, तीसरा होता है तंबाकू का सेवन, स्मोकिंग, तंबाकू, गुटखा, और चौथा है आपका कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अधिक होना, और पांचवा है वंशानुगत, आपके घर में कम उम्र में अगर आपके पिताजी या माताजी को हृदय से संबंधित समस्या हुई है तो आपको भी होने की संभावना बढ़ जाती है। ये पाँच प्रमुख कारण हृदयघात के माने गए। अब बात यह है कि बहुत सारे मरीजों में पाँचों में से एक भी नहीं हो, भी होता है। तो पहले ये संख्या 20 प्रतिशत थी, अब ये करीब 25 प्रतिशत हो गई है। इसका मतलब पहले पाँच में से एक मरीज के बारे में हमें नहीं पता होता था कि इन्हें हृदयघात क्यों हुआ है। उन्हें ये पाँचों जोखिम अथवा रिस्क फैक्टर्स की एब्सेंस में भी हृदयघात हम देखते थे। अब हम उस 20 प्रतिशत की जो वो थी अब वो प्रिविलेंस बढ़ के 25 प्रतिशत हो गई है।
हम लोग जिन संख्याओं की बात कर रहे हैं सर, कि पहले भी ये संख्या अमूमन होती ही होगी, मुझे लगता है कि डायग्नोस नहीं होने के कारण भी हम लोगों को कई चीज़ें पता नहीं चलती होगी, लेकिन अभी फिगर को लेकर हम लोग चर्चा कर रहे थे, आपने कहा कि 30 सालों में लगभग ये डबल की तादाद में आ चुकी है सामने और ये लगातार बढ़ रही है। क्या ये डायग्नोस होने के कारण सामने आ रही है या वाकई में बढ़ रही है?
दोनों बातें हैं, डायग्नोज भी अधिक हो रहा है और डेफिनेटली इसकी संख्या भी बढ़ी है। शहरी क्षेत्रों में करीब 8 से 9 प्रतिशत वयस्क व्यक्तियों में हार्ट डिसीज होने का अनुमान होता है और ग्रामीण क्षेत्रों में करीब 4 से 5 प्रतिशत।
हाई ब्लड प्रेशर जैसे शुगर और हाई ब्लड प्रेशर के जो मरीज हैं उन्हें किस तरह की सावधानी रखने की आवश्यकता है, क्योंकि सीधा इफेक्ट वो हृदय पर कर रहा है?
तो मेरा सभी से निवेदन है कि आपको अपना, जैसे जिनको डायबिटीज़ है वो अपना हर तीन महीने में एक ब्लड टेस्ट होता है H B A one C अथवा glycosylated haemoglobin. H B A one C की मात्रा आप सात के आसपास रखें, six point eight, seven, seven point two, seven point three, बस इतना। आठ के ऊपर खराब है, नौ के ऊपर तो बहुत खराब है। हम रोज़ एक या दो मरीज देखते हैं जिनका नौ या दस से भी ऊपर ये मात्रा होती है एच बी ए वन सी की, जो कि बहुत ज़्यादा ख़राब है। इसको आपको तुरंत ठीक करना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि पिछला आपका एच बी ए वन सी कितना था। हर तीन महीने में ये खून की जांच करी जानी चाहिए डायबिटीज़ के मरीजों में।
मतलब समय समय पे आपको कहीं ना कहीं जांच करवाते रहना चाहिए, अपने शरीर के हालात क्या हैं उस पर ध्यान देते रहना चाहिए और आगे बढ़कर डॉक्टर्स की सलाह भी रेगुलर रूप से लेते रहना चाहिए। सर, एक बात कही जाती थी कि हार्ट अटैक जो है वो लगभग अर्बन क्षेत्रों में ज़्यादा पाई जाती है और ग्रामीण क्षेत्रों में कम, लेकिन मुझे लगता है कि अब जो हालात हैं उसमें ग्रामीण क्षेत्र के लोगों में भी हृदय से संबंधित जो बीमारियां हैं वो अब करीब करीब इसी को छू रही है। उसके पीछे कारण क्या मानते हैं सर?
ये बात सही है कि ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर भी अब ये बीमारी बढ़ी है, हालांकि शहरी क्षेत्रों में अभी भी अधिक है ग्रामीण क्षेत्रों की तुलना में, लेकिन बात यही है कि जिस तरह से हम शहरों में रहते हैं, अब हम ग्रामीण क्षेत्रों में भी करीब करीब उसी तरह से रहने लग, रहने की परंपरा में आ गए। अब ग्रामीण क्षेत्रों में भी हम देख रहे हैं कि जो बच्चे हैं खास करके वो बड़े रेस्टलेस हो जाते हैं, वो भी कॉम्पीट करना चाहते हैं और वो भी उसी तरह की जीवन शैली के अंदर जा रहे हैं जिस तरह की हम लोग शहरी क्षेत्रों में देखते हैं। और नियमित एक्सरसाइज करना, समय पे सोना, समय पे उठना, ये सब बातें कहीं ना कहीं छूट रही हैं। हमने ये भी देखा है कि जो बीड़ी और तंबाकू का सेवन है वह भी और बढ़ा ही है, ग्रामीण क्षेत्रों में भी और बढ़ा है और ये सब कारण हो सकते हैं जिसकी हमको बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत है।
मेडिकल क्षेत्र में तकनीकी रूप से हम लोग बहुत संपन्न हुए हैं सर, कहीं ना कहीं आधुनिकता से काफ़ी सहायता डायग्नोस में मिलती है, लेकिन उसका एक ड्रॉबैक ये भी कहा जाता है कि महंगा इलाज हो गया है। ऐसे में जिन लोगों के जेब थोड़े तंग होते हैं उन लोगों के लिए क्या सजेशन देना चाहेंगे? उन्हें हृदयघात की बीमारी भी है लेकिन इलाज भी कराना है।
हेमंत जी, आपने बड़ा अच्छा प्रश्न पूछा। दोस्तों, अगर आपके जेब तंग है तो आप ये समझें कि बीमारी से बचने के सारे उपाय लें, क्योंकि अगर बीमारी हुई फिर तो आपको उपचार करना पड़ेगा और वो उपचार महंगा हो सकता है। तो अगर आपको बीमारी से बचना है तो आप पूरा अपना ध्यान रखें खाने पीने का, जिसको मैं कहता हूँ डाइट में ये समझें कि आप जीने के लिए खा रहे हैं कि खाने के लिए जी रहे हैं। तो आप होश में खाएं, थोड़ा खाएं और जितना हो सके रिफाइंड आइटम्स का उपयोग न करें। तो मैदा, शक्कर, रिफाइंड तेल, इन चीज़ों का उपयोग न करें। मैं आजकल अब सभी लोगों से ये भी निवेदन करता हूँ कि डेयरी प्रोडक्ट्स या दूध के से बनी हुई सामग्री का भी उपयोग कम करें और नियमित किसी तरह का व्यायाम करें। दिन में आठ दस बार ठहाका ला के हंसें, खुश रहें, छोटी छोटी बातों पे अपना मूड खराब ना करें, अच्छी नींद सोएं। मुझे विश्वास है कि इन कुछ तरीकों से, उपायों से आप इस महंगे और जटिल रोग से अपने आप को बचा सकते
सर, एक चीज़ और भी जानना चाहूँगा कि हृदयघात या हृदय से संबंधित जो बीमारियां हैं वो मांसाहारी लोगों में ज़्यादा पाई जाती है या फिर शाकाहारी लोगों में? और अब तो एक वीगन सिस्टम भी लोग अडॉप्ट कर रहे हैं, मुझे लगता है कि शायद आपने भी कुछ समय से वीगन
हैं। हाँ हाँ हेमंत जी, ये बात सही है। मैं विगत एक वर्ष से वीगन हुआ हूँ और जिसको हम शाकाहार कहते हैं, जैसे कि हम लोग अधिकतर लोग कहते हैं हम शाकाहारी या वेजिटेरियन हैं, लेकिन एक्चुअल में वो वेजिटेरियन फूड नहीं है। Vegetarian food truly plant based whole meal, whole food होना चाहिए जिसमें एनिमल प्रोडक्ट्स ना आए। तो दूध एक एनिमल प्रोडक्ट है, शहद भी एक एनिमल प्रोडक्ट है और हमको ये भी पता होना चाहिए कि ये किन किन चीज़ों में उपयोग में लाया जाता है। तो सिर्फ दूध पीने की बात नहीं है, जो आप ब्रेड खाते हैं बाज़ार में बनी हुई उसमें दूध होता है, कुकीज़ बिस्किट में दूध होता है और बहुत सारी मिठाइयों में और अलग अलग प्रोडक्ट्स में डेयरी प्रोडक्ट्स का यूज़ किया जाता है। तो मेरा ऐसा विचार है कि डेयरी प्रोडक्ट्स का यूज़ बहुत हमको घटाना चाहिए और ये विश्वास रखें कि अगर आप पूर्ण तरह से शाकाहारी भी हो जाएं, वीगन भी हो जाएं और फिर भी आप रिफाइंड आइटम्स यूज़ करते रहें तो भी आपको हेल्थ बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे।
मतलब जैविक रूप से जो उत्पाद हम लोगों के आमने सामने आते हैं उसे ज़्यादा प्रयोग किया जाना चाहिए।
वो है, उसके साथ में ये भी ध्यान रखना है कि फिर रिफाइंड आइटम्स फिर भी आपको कट करने, क्योंकि एक वीगन व्यक्ति भी खूब शक्कर का उपयोग कर सकता है, तेल का उपयोग कर सकता है और मैदे का उपयोग कर सकता है और आप कह सकते हो कि आप वीगन हो, लेकिन वीगन के साथ साथ आपको ये समझना है कि होल प्लांट बेस्ड फूड जो है वो होना चाहिए, जिसके अंदर आप उसको रिफाइन ना करें। मतलब जैसा प्राकृतिक प्रकृति में है उसको बस पचाने योग्य बनाएं। इसको मैं कुछ इस तरह से कहता हूँ, खाने का सामान खेत से मंगाएं, किचन में उसे पचाने योग्य बनाएं, फैक्ट्री का सामान घर ना आए और घर का बना हुआ चाव से खाएं। यही है यूनिवर्सल डाइट, जो कि है सबके लिए राइट।
बिल्कुल, बहुत अच्छी जानकारी है। मुझे लगता है कि इसे किस तरह से पिरोया गया है वो स्वास्थ्य का आपके लिए एक अनुकूल प्रभाव भी डाल सकता है। आप इन सब चीज़ों का प्रयोग करेंगे तो बीमारी से बचेंगे, हृदय घात से या हृदय से संबंधित बीमारियों से भी बचेंगे। सर, हम लोग तीन अलग-अलग तरह की जो तकनीकी रूप से आप लोग इलाज करते हैं वो हम लोग सुनते हैं, ज़्यादा जानकारी हम लोगों के पास नहीं होती, लेकिन मैं आप ही से जानना चाहूँगा कि एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी और फिर उसका बाईपास सर्जरी, इन तीनों की आवश्यकता कब कब कहाँ पड़ती है और यदि एक मरीज है तो उसे किस समय क्या चीज़ की आवश्यकता है, क्योंकि ये हमेशा कहीं ना कहीं लोगों में पशुपेश की स्थिति।
हेमंत जी, ये बहुत एक प्रैक्टिकल प्रश्न है और मैं इसका संक्षेप में उत्तर देने का प्रयास करता हूँ और ऐसी भाषा में देने का प्रयास करूँ प्रयास करूँगा कि दर्शकों को आसानी से समझ में आ जाए।
वैसे तो आप सारी बातें इतनी आसानी से कह जाते हैं सर कि व्यक्ति के मनोदशा में सीधे-सीधे अंदर तक जाती है और मुझे लगता है कि आप जिस लहजे में समझाएंगे वो हर व्यक्ति के समझ में आएगा।
तो एसीएन के सभी दर्शकगण, आप ये समझें कि अगर आपको हार्ट अटैक अथवा दिल से संबंधित किसी डॉक्टर ने डायग्नोज किया है आपके परिवार के किसी सदस्य को, तो पहले तो आपको अपने डॉक्टर की सलाह मानकर आगे बढ़ना है। अपना दिमाग, अपना डिसीजन उसमें नहीं लेना है। अगर किसी को हार्ट अटैक हुआ है तो हार्ट अटैक के वक्त आपके पास दो ऑप्शन है, या तो खून पतला करने का इंजेक्शन लगवाएं तुरंत, या तुरंत एंजियोग्राफी करके एंजियोप्लास्टी करवाएं। दोनों में से एक आपको तुरंत मार्ग चुनना होता है। अगर आपको डॉक्टर ने एंजियोग्राफी में बताया है कि आपको मल्टीपल ब्लॉकेजेस हैं, अलग-अलग आर्टरीज के अंदर ब्लॉकेजेस हैं, वो ब्लॉकेजेस कठोर हैं या लंबे हैं और या ऐसी जगहों पर हैं जहाँ पे एंजियोप्लास्टी करना मुश्किल है, तो शायद बाईपास सर्जरी करना आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद है। कई बार एक ही आर्टरी के अंदर या दो आर्टरीज में क्रिटिकल ब्लॉकेज होता है जिसको कि आसानी से स्टेंट लगाकर ठीक किया जा सकता है। मेरा आपसे अनुरोध यह है कि जो भी आप इलाज कराएं, पहला अगर इमरजेंसी है तो अपना पूरा भरोसा डॉक्टर पे रखें और डॉक्टर की सलाह तुरंत माने, उस पर विलंब न करें। और अगर आपको ऐसा लगता है कि इमरजेंसी नहीं है, मरीज को इस वक्त heart attack, acute heart attack नहीं हुआ है, तो आप चाहें तो सेकंड ओपिनियन आप ले सकते हैं। और आप अपने डॉक्टर से ये भी सलाह कर सकते हैं कि एंजियोप्लास्टी या सर्जरी दोनों के प्लस माइनस पॉइंट्स हम पहले समझना चाहते हैं कि स्टेंट लगाने में दोबारा ब्लॉकेज होने की संभावना क्या है, सर्जरी में दोबारा ब्लॉकेज होने की संभावना क्या है, कॉस्ट में डिफरेंस क्या है, रिस्क कितना है। तो ये सारी चीज़ें समझने के बाद फिर आप अपना निर्णय लें। लेकिन अगर इमरजेंसी है तो आप डॉक्टर के ऊपर पूर्ण तरह से भरोसा करके इलाज करें।
बिल्कुल सर, हम लोग अभी फ़िलहाल कुछ समय पहले से एक पेंडेमिक से उभरे हैं, कोरोना को लेकर कई तरह की चर्चाएँ होती है और अब जो लगातार बढ़ोतरी बीमारियों में हो रही है, चाहे हार्ट डिजीज़ में हो रही है, उसे एक कारण उसका भी मानते हैं। कहते हैं कि उस समय जो हेवी डोज हमें दवाइयों के लगे थे या फिर कोरोना जिन्हें हुआ था उसके भी साइड इफ़ेक्ट के रूप में इसे देखा जा रहा है। कितना सही कितना गलत।
अब इसके ऊपर सौ प्रतिशत तरीके से इसका, इस प्रश्न का उत्तर कोई दे नहीं सकता है। लेकिन दो बातें कहना चाहता हूँ। एक, संभव है कि कोरोना या उसका इलाज या उसकी वैक्सीन या किसी भी तरह से डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारे शरीर में अलग अलग भागों में, न सिर्फ़ दिल में बल्कि और दूसरे अंगों में भी क्लॉट बढ़ने की संभावना शायद थोड़ी बड़ी हो। लेकिन अगर ऐसा हुआ भी हो तो धीरे धीरे अब उसका प्रभाव कम होना चाहिए, क्योंकि अब कोरोना को गए हुए भी एक साल से अधिक हो गया है। और दूसरा ये भी है कि अगर ऐसा हुआ भी है तो अभी अभी हमारे हाथ में नहीं है। अब हमारे हाथ में तो यह है कि हम और जागरूक होकर ध्यानपूर्वक तरीके से जिएँ, क्योंकि अगर जो हो गया है वो हो भी गया है। अब उसके ऊपर बहुत ज़्यादा अपना मूड ख़राब करने से या चर्चा करने से हम और कहीं पहुँच पाएँगे ऐसा नहीं लगता है। तो इस वजह से मुझे लगता है कि अब हमको बस जागरूक होने की ज़रूरत है।
बिल्कुल जागरूक रहने की भी आवश्यकता है और शिक्षित रहने की भी आवश्यकता है। और कहा जाता है कि हर व्यक्ति प्रतिदिन कुछ न कुछ नया सीखता है और ऐसी ही जो बात है वो सर के साथ भी लागू होती है। सर, आपने एक पुस्तक लिखी है, आपके अपने मरीजों के साथ में जिस तरह से आपने समय बिताया उसी को लेकर, क्या पुस्तक है वो और क्या उसका सार रहा?
मैं पिछले 27 वर्षों से दिल के मरीजों का इलाज कर रहा हूँ और इन मरीजों का इलाज करते समय मैंने ऐसा देखा कि अधिकतर मरीज़ और उसके घर वाले हमें धन्यवाद देते रहते हैं, आपको शोहरत भी देते हैं, पैसा भी देते हैं, अनुभव भी देते हैं और आखिरी में धन्यवाद भी देते हैं। और कभी भी ऐसा मौका नहीं मिलता है कि हम डॉक्टर्स, मरीज़ और उनके घर वालों को अपनी तरफ़ से धन्यवाद दे पाएँ कि भाई आपने हम पे विश्वास किया, आपने हमको ये मौका दिया, आपसे मैंने ये सीखा। और ऐसा होता है कि एक डॉक्टर अपने जीवन काल में बहुत सारे मरीजों का इलाज करते समय जीवन से संबंधित भी बहुत सारे पाठ सीख लेता है, क्योंकि वो अनुभव ही ऐसा होता है, क्योंकि आप उसके जीवन के अंदर जाकर उसके बहुत सारी जटिल स्थितियों को समझ सकते हैं, उसकी मानसिक स्थितियों को समझकर आप देख सकते हैं कि उसका एंगल क्या था। तो मैंने ऐसे कुछ बावन मरीजों का संग्रह किया और उनकी कहानी के रूप में उसको पेश किया है और हर कहानी एक सच्ची कहानी है जिसके जो डिटेल्स हैं, नाम और दूसरी चीज़ें, वो उनको छुपा लिया गया है। और आखिरी में मैंने उस मरीज से या उनके घर वालों से जीवन की क्या शिक्षा सीखी उसका उल्लेख किया है।
कोई एक उल्लेख सर मैं दर्शकों के लिए जानना
ज़रूर। तो मुझे याद है कि एक बहुत छोटी सी लड़की अपने पिताजी के साथ मेरे को दिखाने के लिए नेपाल में काठमांडू में आई। हम लोग करीब पंद्रह सत्रह साल नेपाल में कार्यरत थे उस वक्त, और मैं बहुत जल्दी में था क्योंकि मुझे एक बैंकॉक की फ़्लाइट पकड़नी थी और मैं लेट हो रहा था। तो मैंने अपनी सेक्रेटरी से कहा कि अब मैं कोई मरीज़ नहीं देखूंगा। तो मेरे सेक्रेटरी ने मुझे कहा कि डॉक्टर साहब ये लड़की बहुत दूर से आई है। मैंने कहा कितनी दूर से आई है? उसने कहा सर बारह घंटे ट्रेवल करके आई है। हमें विश्वास नहीं हुआ कि नेपाल जैसी छोटी जगह में बारह घंटे कैसे लग सकते हैं। तो उसने फिर मुझे बताया कि सर चार घंटे तो उसको मेन रोड पे आने में लगते हैं, कच्चा रास्ता है, चार घंटे चल के ये मेन रोड पे आते हैं, फिर वहाँ से ओवरनाइट बस पकड़ के और फिर काठमांडू पहुँचे। तब मेरे को बड़ा आश्चर्य हुआ कि मुझे इतने साल हो गए नेपाल में और मुझे अभी भी ये बात नहीं पता है कि इतना समय लग सकता है। बहरहाल मैंने उस बच्ची को देखा और मैंने देखा कि उसको इतनी कोई गंभीर बीमारी नहीं थी। तो मैंने उसको कहा कि भाई आपको मैंने अभी दो महीने पहले ही देखा था, आप क्यों इतनी जल्दी वापस आए? तो उसका उत्तर था कि डॉक्टर साहब आप ही ने कहा था कि दो महीने बाद मेरे को फिर आके दिखाना। तो मैंने समझा कि ये मुझसे गलती हुई, मुझे नहीं पता था ये लड़की कहाँ से आ रही है और कितनी दूर से आ रही है। तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि उसने कितना पैसा खर्च किया होगा आने में और कितना समय लगाया होगा उसके और उसके पिताजी ने आने में, और ये दो तीन दिन के अंदर उसने अपना काम भी छोड़ा होगा उनके पिताजी ने। तब मैंने ये सबक सीखा कि मैंने अपने सेक्रेटरी से कहा कि मुझे एक नेपाल का नक्शा ला के दो। अब उसके बाद जो भी मरीज़ आता था मैं पहले पूछता था कहाँ से आ रहे हो, उसकी लोकेशन क्या है और कितनी देर लगती है तुमको आने में, ताकि मैं अब अगले मरीज़ से उसका भी ध्यान रखते हुए उसके फॉलोअप का ध्यान रखूं। अब इंदौर में आके भी मैं हर मरीज़ से ये ज़रूर पूछता हूँ कि कहाँ से आ रहे हो, कितना दूर है, कितने घंटे लगते हैं। फिर मैं डिसाइड करता हूँ उसको तीन महीने में बुलाया जाए अथवा छः महीने में बुलाया जाए।
क्या बात है, यही छोटी छोटी बातें जो है वो हमें सीख देती है और आगे बढ़ने के लिए भी हमें आगाह करती है कि किस तरह से किन चीज़ों का ध्यान रखते हुए हमें आगे बढ़ना चाहिए। सर, एक डॉक्टर के नज़रिए से या एक डॉक्टर की बात की जाए तो उसकी व्यस्तता आम लोगों से कुछ एक अलग होती है। कभी भी आप लोगों के पास में कोई इमरजेंसी कॉल आ सकता है, तो ऐसे में आप लोगों की दिनचर्या क्या होती है? आप किस तरह से अपनी दिनचर्या को फॉलो करते हैं हर चीज़ का ध्यान रखते हुए, उठने बैठने खाने और अपनी डाइट्स सारी चीज़ों का ध्यान?
सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हमें ये विचार करना होता है कि हर इस प्रश्न का हर बार उत्तर एक ही आएगा कि क्या आप एक सादगी वाला जीवन जीने को तैयार हो। अगर आप दुनिया की बहुत सारी चीज़ों में आगे ही रहना चाहते हैं तो फिर कहीं ना कहीं आप तनावग्रस्त होंगे ही, क्योंकि दुनिया से जीतना पॉसिबल नहीं है। तो अगर एक डॉक्टर को अपनी सीमित अपनी उसको अपनी सीमाएँ पता है। अगर एक डॉक्टर को पता है कि मैं कितना सक्षम हूँ, मैं कितना इमरजेंसी केसेस या कितने मैं अपने समय अपने मरीजों को दे सकता हूँ, उसके हिसाब से वो विभिन्न अस्पतालों में काम करे, उसके हिसाब से वो अपनी क्लिनिक खोले। अब जैसे आप मेरी बात करें तो हम प्राइवेट प्रैक्टिस में नहीं करता हूँ, मेरा कोई प्राइवेट क्लिनिक नहीं है और मैं सवेरे से शाम तक मेदांता अस्पताल में काम करके और फिर मैं अपने दो घंटे अपने पिताजी के साथ बिताता हूँ और शाम को कुछ पुस्तक पढ़ के सोने का प्रयास करता हूँ, सुबह साढ़े पाँच पाँच बजे उठ जाता हूँ और एक से दो घंटे एक्सरसाइज करता हूँ। अब मुझे ऐसा लगता है कि हर व्यक्ति का ये अपना खुद का निर्णय होता है कि आप कितना काम लेना चाहते हैं। इमरजेंसी केसेस तो आते ही हैं, लेकिन उन इमरजेंसी केसेस को आप अच्छी तरह से हैंडल कर पाएँगे अगर आपने रूटीन केसेस की संख्या बहुत अधिक नहीं रखी है। तो ये रूटीन केसेस की संख्या तो अब हर डॉक्टर के अपने हाथ में होती है कि आप क्यों चाहते हैं कि आपको श्रेष्ठ डॉक्टर की उपलब्धि मिले, क्या लोग सब आप ही को आके दिखाएँ, आप ही का नाम सबसे आगे हो, सबसे ज़्यादा पैसा, सबसे बड़ी गाड़ी, सबसे बड़ा घर आप ही का हो। अगर इस तरह की चेष्टा नहीं है तो आपके लिए ज़िंदगी आसान है।
बिल्कुल सही। एक बात में आपने पूरा सार एक जीवन का दिया है कि सीमित सिस्टम बहुत ज़रूरी है, कुछ न कुछ आपके जीवन में सीमाएँ होना चाहिए और उन सीमाओं के साथ ही यदि अपने आप जीवन को आगे लेके चलते हैं तो आप परिवार को भी मेंटेन कर पाएँगे और अपने आप को भी मेंटेन कर पाएँगे। भरत राव साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने acn bharat के दर्शकों के लिए इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी। शुक्रिया।
आप सबको भी मेरा बहुत बहुत नमस्कार। अंत में मैं आपको नए वर्ष पे बहुत बधाई देते हुए एक छोटा सा संदेश देता हूँ। दोस्तों, एसीएन के सभी दर्शकगण इस बात को समझें कि एक फॉर्मूला है सात दस छः। क्या है दोस्तों ये सात दस और छः? सात बजे तक शाम का खाना आपका अगर हो जाए, दस बजे आप अगर स्क्रीन और टीवी और मोबाइल से मुक्त हो जाएँ रात को दस बजे, और सवेरे छः बजे से पहले आप बिस्तर छोड़ दें, तो निश्चित तौर पे आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आप प्रसन्न रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे।
क्या बात है सर, सात दस और छः का फार्मूला मुझे लगता है कि इस जीवन में हर व्यक्ति को अपनाना चाहिए और मुझे लगता है कि इस फार्मूले के माध्यम से आप स्वस्थ रह सकते हैं, स्वच्छ रह सकते हैं और सभी लोगों को स्वस्थ रख भी सकते हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया। हम अगले कार्यक्रम में एक बार फिर एक नई शख्सियत के साथ आपके और अपने हमारे स्वास्थ्य को लेकर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।